Hello friends, my name is Rahul Tiwari and your sister my YouTube channel Technical Rahul तुसतो, आज इस वीडियो में मैं आप एंक एंडरोइड Pi versus Android Q यह मैं बात करने वाला हूं कुछ खास features के बारे में और जो की Android Pi और Android Q के बीच में आते हैं और इभी बात करने वाला हूं कि Android Pi में आपको क्या कुछ features नहीं मिलते हैं न जो की आपको Android q में देखने के लिए मिलते है Android q जादे बेटर है या फिर Android पाई याने अंद्डाइड का पहन्रोड पर वरजन नौध प्रीटल है क्या सारा वरजन यह फिट सारा कुछ बात करने ने क्या कुछ नए पालिकल प्राइड पीचेस आपको Android q मिलते हैं Android अपडेट देने के लिए तो आज इस वीडियों में आपसे बात करता हूं यहां पे क्या कुछ नए फीचर्स आपको Android Q में देखने के लिए जब आपका फोन Android Q पे अपडेट हो जाएगा चलिए बात करते हैं सबसे पहले फीचर की जो की है आपको सिस्टम वाइड डार्क मोड देखने के लिए नहीं मिलता है वहां पे आप किसी पार्टिकुलरर अप्लिकेशन में डार्क मोड वगरे सेट कर सकते हैं लेकिन Android Q क्याने के बाद आप पूरा का पूरा अपने फोन को सिर्फ एक ही क्लिक में पूरा का पूरा डार्क मिलता है अंड्राइड पाइड में डेस्टाप को आपको देखने के लिए नहीं मिलता है लेकिन Android Q में आपको डेस्टाप मोड जो है मिलता है अपने फोन को डारेक्ट कंप्यूटर पर यहां पर करनेट करके उसे चला सकते हैं तीसरा फीचर जो है Android Q में काफी खास बनाता है फेस आईडी पुले करके तो काफी जाते सेक्यूर्टी आपके फोन की बढ़ने वाली है इस बाद चौथा फीचर है वो यह है कि आपको यहां पर स्मार्ट लॉग मिलता है स्मार्ट लॉग जैसे माले ते कोई भी आपकी कोई एक डिवाइस वागर होती है जिसे की स्मा ज्योटी मिलने वालीर जो से काफी सारी जॉप लोती है वह मतवव बहुत यह नोसे सरी पर मीचन अमारे पोन के सकते हैं तो यह थे कुछ खास फीचर जो कि आपको Android 5 में नहीं मिलते हैं लेकिन Android Q में आपको यह सारे फीचर देखने की मिलते हैं जिससे कि आपका जो फोन होगा वो को और भी जाते हैं पर स्मार्ट होने वाला है तो फ्रेंस असा करता हुँ छोड़ी जानकारी आपको समन में आगए होगी वीडियो पसंदेद वीडियो को लाइक कमेंट से जो कर दीजेगा वी